आदिकाल की उपलब्ध सामग्री, इस पर बात करते हैं कि अपभ्रंश साहित्य हमने पढ़ा था, उससे प्रभावित रचनाएं कौन-कौन सी है और अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त हिंदी रचनाएं हिंदी साहित्य में कौन-कौन सी आती है, उस पर थोड़ी दृष्टि डालते हैं। ये एक चार्ट है जिसमें इस साइड है अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचनाएं। कई बार ऐसे सवाल आ जाता है कि निम्न में से कौन सी अपभ्रंश प्रभावित रचना नहीं है, तो ये इसमें से दे दिया सिद्ध साहित्य, श्रावकाचार, उक्ति व्यक्ति प्रकरण और साथ में एक दे दिया परमाल रासो। तो क्या हो जाएगी? परमाल रासो है वो क्या नहीं हो, क्या होगी? अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना नहीं होगी। तो इस प्रकार से असंगत वाला कोई कथन भी आ जाए, इस प्रकार से असंगत रचना का सवाल आ जाए तो यहाँ से हम कर सकते हैं। तो इस चार्ट को देख लेते हैं कि अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचनाएं यानी ऐसी हिंदी रचनाएं जिन पर कहीं ना कहीं अपभ्रंश का प्रभाव दिखाई देता है, ऐसी रचनाएं कौन-कौन सी है उन पर बात करते हैं। सबसे पहले है सिद्ध साहित्य। सिद्ध साहित्य अपभ्रंश से प्रभावित है और है हिंदी का, बात किसकी हो रही है? हिंदी रचनाओं की। लेकिन सिद्ध साहित्य हिंदी में शामिल है लेकिन अपभ्रंश के प्रभाव के साथ। वही स्थिति श्रावकाचार की है जो देवसेन ने लिखा है 933 ईस्वी में, वो भी अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना है। कुल आठ रचनाएं हैं अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचनाओं में, इनको अपने को याद करना है। श्रावकाचार, नाथ साहित्य, सिद्ध और नाथ साहित्य दोनों एक साथ याद कर सकते हैं। फिर है श्रावकाचार, अब जैन धर्म से जुड़ी हुई कौन कौन सी है? श्रावकाचार, भर, भरतेश्वर बाहुबली रास, ये दो जैन साहित्य की पुस्तकें हैं जो अपभ्रंश प्रभावित हिंदी में आएगी। इन आठ को हम याद कर लेंगे तो इधर तेरह जो रचनाएं हैं अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त हिंदी रचनाएं, उनको वैसे याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमें याद होगा कि अपभ्रंश से प्रभावित रचनाएं कौन-कौन सी है, तो फिर इधर वाली हम छांट लेंगे जो भी सवाल पूछा जाएगा। तो दो हो गई सिद्ध साहित्य और नाथ साहित्य, ये हो गए दो, और दो हो गए जैन साहित्य के, एक है श्रावकाचार और एक है भरतेश्वर बाहुबली रास, जो कि लिखी है किसने? शालिभद्र सूरी ने। तो दो ये हो गई। एक रासो है हमीर रासो, जिसे अपभ्रंश प्रभावित शुक्ल जी ने भी माना है, और इस लिस्ट में भी यह जो लिस्ट बनी है ये नगेंद्र संपादित इतिहास में अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचनाएं और अपभ्रंश प्रभाव से मुक्त हिंदी रचनाओं के आधार पर है।
तो यहाँ पर देखिए हमीर रासो नामक रासो काव्य अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना में आया है और एक हो गया रासो, फिर है वर्ण रत्नाकर, राउल वेल और उक्ति व्यक्ति प्रकरण, तीनों गद्य साहित्य, आदिकालीन गद्य साहित्य की रचनाएं मानी जाती है। इस प्रकार से तीन गद्य साहित्य की रचनाएं और अपन अलग-अलग भी कर सकते हैं इनको। ये हो गई, इसके साथ ये है, इसके साथ ये है, ये तीनों क्या है? गद्य साहित्य, गद्य साहित्य। इनको आप एक साथ भी लिख सकते हो, मैंने उसी हिसाब से लिखी है जिस हिसाब से लिखी हुई थी। गद्य साहित्य की तीन रचनाएं अपभ्रंश प्रभावित हिंदी में आएगी और उसके साथ ही साथ देखिए एक है रासो का, एक रासो, दो जैन की, एक ये और एक ये, ये दो हो गई जैन साहित्य की। तो यहाँ पर हम किसी न किसी तरीके से कोरिलेशन करके कि भाई जैन साहित्य की अपभ्रंश प्रभावित हिंदी में कौन सी ली गई है, तो श्रावकाचार और भरतेश्वर बाहुबली रास को। सिद्ध साहित्य और नाथ साहित्य दोनों हमेशा लगभग साथ रहते हैं, तो ये सिद्ध और नाथ साहित्य ये दो हो गए। इस प्रकार से सारी रचनाएं एक दूसरे से जुड़ जाती है। सिद्धनाथ दो और दो हो गई जैन साहित्य की, जिसमें कौन सा है? श्रावकाचार और भरतेश्वर, श्रावकाचार और भरतेश्वर, और एक हो गया रासो, हमीर रासो, और तीन है गद्य साहित्य की, कौन सी? राउल वेल, उक्ति व्यक्ति प्रकरण और वर्ण रत्नाकर। अपभ्रंश प्रभावित हिंदी की आठ रचनाओं का ये विश्लेषण है। अब इनको आप याद कर लोगे तो इधर वाली जो रचनाएं हैं वो याद करने में कोई कठिनाई नहीं होगी, क्योंकि ये परफेक्ट याद है तो इनको अलग करना आसान है। एक बार नाम देख लेते हैं। अपभ्रंश से के प्रभाव से मुक्त हिंदी रचनाएं, अर्थात इन रचनाओं पर किसी प्रकार का कोई अपभ्रंश का प्रभाव नहीं है। ऐसा खुमान रासो, ढोला मारूरा दूहा, बीसलदेव रासो, पृथ्वीराज रासो, लगभग सारे रासो है। परमाल रासो, एक हमीर रासो इधर चला गया बस। जयचंद प्रकाश, जय मयंक जस चंद्रिका, चंदन बाला रास, स्थूली भद्र रास, रेवंत गिरी रास। तो ये चंदन बाला रास आसगु का है, स्थूली भद्र जिनदत्त का, इस प्रकार से रेवंत गिरी रास विजय सेन सूरी का, नेमिनाथ रास, वसंत विलास फागु, खुसरो की पहेलियां, ये सब क्या मानी जाती है? ये सब अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त हिंदी रचनाएं मानी जाती है। तो यह यहाँ पर इन आठ रचनाओं को अपने को याद कर लेना है जो अपभ्रंश के प्रभाव से युक्त है, जिन पर अपभ्रंश का प्रभाव है। जैसे पूछा कि निम्न में से कौन कौन सी रचनाएं अपभ्रंश प्रभाव से युक्त है, ऑप्शन में दे दिया सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य, उक्ति व्यक्ति प्रकरण, उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त सभी सही होगा। तो यहाँ से याद करना है, सिद्ध और नाथ एक साथ, फिर श्रावकाचार और भरतेश्वर बाहुबली एक साथ, और फिर गद्य साहित्य की तीन, राहुल, उक्ति और वर्ण, और फिर रासो एक, उसका नाम है हमीर रासो, सारंगधर का हमीर रासो। अब हम बात करते हैं सिद्ध साहित्य पर। सिद्ध साहित्य, हिंदी साहित्य में शुरुआती तौर पर हम जिस साहित्य को पढ़ते हैं वो है सिद्ध साहित्य। तो सिद्ध साहित्य पर बात करते हैं। साहित्य, सिद्ध साहित्य में सिद्धों की रचनाएं आएगी और सिद्धों की जो उत्पत्ति है वो कहाँ से मानी गई है? बौद्ध धर्म से मानी गई है। बौद्ध धर्म में दो शाखाएं थी शुरुआत में। बौद्ध धर्म पर हम बात करते हैं कि बौद्ध धर्म क्या था, कैसे था। तो बौद्ध धर्म जो है उसमें दो शाखाएं थी। कितनी शाखाएं थी? दो शाखाएं। एक था हीनयान और एक था महायान। महायान और हीनयान। हीनयान जो है वो क्या थे? सिद्धांतवादी थे, सिद्धांतवादी विरक्त थे, संन्यासी की तरह रहते थे। उन्होंने उन्होंने ऐसे सिद्धांत स्थापित कर रखे थे जो आम जनता उनको अनुसरण नहीं कर सकती थी। तो ये तो थे सिद्धांतवादी। सिद्धांतवादी। अब सिद्धांतवादी होंगे तो संन्यास ज्यादा रहेगा इनमें, संन्यासी प्रवृत्ति थी इनकी। सिद्धांतवादी थे, संन्यासी थे, इस वजह से यह ज्यादा प्रचलन में आगे नहीं बढ़े, विरक्तता में ही रहते थे, संसार से विरक्त होकर के रहते थे। इनको हम विरक्त भी कह सकते हैं। तो इनका तो ये जीवन था, तो इनका कोई आगे ज्यादा बढ़ाव, अलग से शाखाएं नहीं बनती है। लेकिन महायान जो है वो कैसा है? व्यवहारिक है। वहां पर वो सिद्धांतवादी है, तो ये कैसे हैं? व्यवहारिक। महायान जो है वो व्यवहारिक पक्ष पर अधिक बल देता है और उसमें ऊंच नीच को बिल्कुल नहीं माना गया है। महायान जो शाखा है उसमें बौद्ध धर्म की महायान शाखा में ऊंच नीच का त्याग किया गया है। ऊंच नीच खारिज, ऊंच नीच बिल्कुल नहीं मानी गई है महायान शाखा में। हम यहाँ पर बौद्ध धर्म को इसलिए पढ़ रहे हैं कि सिद्ध जो सातवीं आठवीं शताब्दी में भारत में प्रसिद्धि प्राप्त करते हैं, वे सिद्ध कहीं ना कहीं जाकर महायान से जुड़ते हैं, बौद्ध धर्म से जुड़ते हैं। इसलिए हम बौद्ध धर्म की शाखाओं की बात कर रहे हैं, कैसे किस प्रकार से यह आगे बढ़ा। तो महायान जो था उसमें व्यवहारिक पक्ष पर बल था और इसी व्यवहारिक पक्ष पर बल में एक आगे शाखा होती है मंत्रयान। मंत्रयान जो है, मंत्रयान में क्या रहता है, नाम से ही सीधा स्पष्ट दिखाई दे रहा है, मंत्रों की सिद्धि। ये क्या करते थे, मंत्रों की सिद्धि, मंत्रों की सिद्धि करते। मंत्रयान में क्या होता, मंत्रों की सिद्धि की जाती थी और सिद्धि के मंत्रों की, मंत्रों के द्वारा सिद्धि प्राप्त करते थे, मंत्रों का उच्चारण करते थे और मोक्ष प्राप्ति की ओर बढ़ते थे। इस प्रकार की जो भावना है वो धीरे धीरे महायान आगे को बढ़ रहा था। फिर इस मंत्रयान में, मंत्रयान से जुड़ा हुआ श्री पर्वत जो था साउथ में, जो आंध्र जो प्रदेश है वहाँ के आंध्रा लोगों की जो राजधानी थी धान्य कटक, उस धान्य कटक के पास एक पर्वत पड़ता है श्री पर्वत। उस श्री पर्वत पर काफी सारे सिद्ध व्यक्ति रहते थे जो मंत्रों की सिद्धि करने का काम करते थे और उन्होंने वहां पर एक ग्रंथ की रचना की, मंजूश्री कल्प। मंजूश्री कल्प नाम से एक ग्रंथ बनाया किसने, मंत्रयानियों ने, जो सिद्ध कहलाए। लेकिन बाद में धीरे धीरे क्या होता है कि जो ये मंत्रों तंत्रों की सिद्धियां है उसमें धीरे धीरे पता ही नहीं चलता और वज्र धारा प्रवेश कर जाती है, अर्थात मध्य और मैथुन का प्रवेश जैसे ही होता है वैसे ही मंत्रयान जो केवल मंत्रों की सिद्धि करता था, शुद्धि पर बल देता था, उसमें क्या हो जाता है, शराब एवं स्त्री का प्रवेश इस रूप में होता है कि वह विचार है वो बढ़ जाता है और धर्म जो है वो धर्म जो है अपने मूल रूप को खो देता है और उसमें वो भी भ्रष्ट होकर के दिखाई देता है। तो उस समय रामकुमार वर्मा कहते हैं कि जो सिद्ध है उसमें से कुछ तो वामाचार पर बल देने वाले थे, लेकिन आखिरकार सिद्धों का जो लक्ष्य था वो ये था शांत रस की स्थापना करना या परमात्मा पक्ष को प्राप्त करना या महासुख को प्राप्त करना। जो महासुख है वो इस वामाचार व्यभिचार से बहुत आगे की सिद्धि प्राप्ति की कड़ी है। इसलिए रामकुमार वर्मा ने कहा कि इन वामाचारों से आगे बढ़कर सिद्ध है जो सहज यान की ओर बढ़ते हैं, जहां पर केवल मांस सुख और शून्य की अवधारणा पर वे बल देने लगते हैं। फिर धीरे धीरे यही बात ईश्वरवाद की ओर प्रतिफलित होती है और ईश्वरवाद की ओर प्रतिफलित होकर नई विचारधारा को जन्म मिलता है। वो होते हैं नाथ, जिनमें शैव मत का प्रभाव भी बराबर पड़ता है, क्योंकि उधर शंकराचार्य भारत में अपना धर्म फैला रहे थे, हिंदू धर्म को पुनः स्थापित करने का काम कर रहे थे। उन्होंने भी शैव मत को काफी हद तक आगे बढ़ाने में अपना योगदान दिया था। तो शैवों का प्रभाव धीरे धीरे इन सिद्धि प्राप्त करने वालों पर भी पड़ा और उससे एक नई धारा पनपी, वो थी नाथ। लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं मंत्रयान की। किसकी बात चल रही है? मंत्रयान की। अब मंत्रयान वज्रयान कब बनता है? जब मंत्र मंत्र तक तो ठीक था, लेकिन जब उसमें मध्य यानी मदिरा और स्त्री का प्रवेश हो जाता है, वामाचार के रूप में, व्यभिचार के रूप में जब ये आते हैं, तब इसको नाम, इसका नाम हो जाता है वज्रयान। वज्रयान नाम हो जाता है मध्य व मैथुन प्रवेश से। अब ये वज्रयान था वो, अब देखिए सिद्धों की उत्पत्ति इस वज्रयान से ही मानी जाती है। लेकिन रामकुमार वर्मा ने कहा है कि भाई वज्रयान से सिद्धों की उत्पत्ति तो जरूर है, तंत्र मंत्र की सिद्धि उन्होंने जरूर की है और उससे तंत्र मंत्र की सिद्धि करने वालों को ही सिद्ध कहते हैं, लेकिन मध्य और मैथुन की इस जो वज्रयानी परंपरा से सिद्ध आगे बढ़ जाते हैं, वे सहजयान की ओर बढ़ते हैं। किसकी ओर बढ़ते हैं? निरीश्वरवादी बौद्ध धर्म के क्रोध में पलकर की गोद में पलकर के सिद्ध धीरे धीरे मंत्र साधना करते हुए विक्रमशिला और नालंदा जैसे विश्वविद्यालयों की ओर प्रस्थान करते हैं। अपने वज्रयान का केंद्र जो श्री पर्वत था, श्री पर्वत के आसपास, लेकिन वज्रयान तो वहां पर बाद में फैला, पहले तो श्री पर्वत पर मंत्रयान या मंत्रों की सिद्धि का ग्रंथ मंजूश्री कल्प लिखा गया। उसमें रामकुमार वर्मा कहते हैं कि किसी प्रकार का कोई मध्य मैथुन का नाम उनमें नहीं मिलता। अतः जो मंजूश्री कल्प है वो तो केवल मंत्र सिद्धि की रचना है, उसमें किसी प्रकार की वज्रयानी सिद्धांतों की विवेचना नहीं मिलती है। लेकिन जो सिद्ध है वे वज्रयान से पूर्णतः प्रभावित होने के बाद नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालयों की ओर प्रस्थान करते हैं, तब वे इस इन सारे व्यभिचारों से मुक्त होकर के और इसके विरोध में सहज साधना पर बल देना शुरू कर देते हैं और इनके बीच में वामाचार की जो चर्चा है वो धीरे-धीरे कम हो जाती है और वे प्राकृतिक रूप से गृहस्थ जीवन पर बल देने लगते हैं। कणापा जैसे कहते हैं, जिमी लौण विली जई पानी एही तिम धरणी लाचित समरस जाई ताखणो, समरस जाई ताखणो ते सम पुणु ते सम चित्त। इस प्रकार से वो जब कहते हैं तब वे कहते हैं कि भाई जिस प्रकार जो नमक होता है वो पानी में घुल जाता है, उसी प्रकार धरणी मतलब चित्त को चित्त में धैर्य धारण करना है, इस प्रकार से ले सकते हैं या अन्य अर्थ जो भी जिस प्रकार से अर्थ लिया जाए तो समरस यानी साम्य रूप से जीवन जीने पर वे बल देने लगते हैं। और जब हम इनकी विचारधारा को पढ़ते हैं तो राम कुमार वर्मा कहते हैं कि आखिरकार सिद्धों का उद्देश्य शांत रस की स्थापना और महासुख की प्राप्ति था, जो कि इन मध्य मैथुन वगैरह प्रक्रियाओं से बहुत ही आगे की कड़ी है। तो वज्रयान जो है महायान से मंत्रयान बनता है और मंत्रयान जब थोड़ा भ्रष्ट होने लगता है तब वो वज्रयान में परिवर्तित होता है और वज्रयानी ही सिद्ध प्राप्ति में सिद्ध कहलाते हैं। क्या है? सिद्ध कहलाते हैं। यही मंत्रयानी और वज्रयानी ही क्या कहलाते हैं? सिद्ध कहलाते हैं। तो जो बौद्ध धर्म है उसकी महायान शाखा से मंत्रयान और मंत्रयान से वज्रयान और वज्रयान या जो मंत्रयान है उसी को पूर्णतः पल्लवित करने वाले या सिद्धि की साधना करने वाले लोग क्या कहलाए? सिद्ध कहलाए थे। तो बौद्ध धर्म जब विकृत अवस्था में आ जाता है तब उसकी ये शाखाएं बनती है, वज्रयान तक चला जाता है। फिर ये सिद्ध जो है उसमें कुछ नए तंत्र मंत्र जोड़ करके सिद्धि साधना करते हैं, उसी से सिद्ध साहित्य धर्म का रूप ग्रहण करता है। अब ये इस प्रकार से सिद्ध साहित्य की हो जाती है शुरुआत। मंत्रों द्वारा सिद्धि प्राप्त करने वाले लोग क्या कहलाते हैं? सिद्ध कहलाते हैं। मंत्रों द्वारा सिद्धि प्राप्त करने वाले लोग सिद्ध कहलाए। क्या कहलाए? सिद्ध कहलाए। मंत्रों द्वारा सिद्धि प्राप्त करने वाले लोग क्या कहलाए? सिद्ध कहलाए। और जो सिद्ध सा, साधक है वे क्या है? हमने अभी बात की कि बौद्ध धर्म के वज्रयान शाखा का प्रचार प्रसार उन्होंने ही किया था और वज्रयान शाखा में जो दोष उत्पन्न हो गए थे वे भी धीरे धीरे इन्होंने दूर किए। ऐसा कौन कहते हैं? रामकुमार वर्मा कहते हैं। तो सिद्ध साधक जो है, सिद्ध साधकों ने वज्रयान शाखा, वज्रयान शाखा किसकी है? बौद्ध धर्म की, हमें पता है। शाखा को विकसित, पल्लवित करने के साथ उसमें सुधार के प्रयास किए, सुधार के प्रयास किए। अब जो ये सिद्ध है, ये सिद्ध है ना, ये हर जाति के व्यक्ति थे। ब्राह्मण उस समय सबसे बड़े पुरोहित, पंडित या ब्राह्मण माने जाते थे, फिर क्षत्रियों का नंबर आता। तो उस जाति से लेकर नीची से नीची कही जाने वाली उस समय की जाति तक जो चौरासी सिद्ध है उसमें सब शामिल थे और उनके द्वारा विभिन्न प्रकार की जातियों के व्यक्तियों द्वारा सिद्धि प्राप्ति करने के लिए या मंत्र साधना करने के लिए जो कुछ भी उन्होंने लिखा किया, उनसे जुड़ी सारी बातें हैं वो क्या कहलाती है? सिद्ध साहित्य कहलाती है। और राहुल सांकृत्यायन ने अपनी हिंदी की पुस्तक हिंदी काव्य धारा जो लिखी थी 1944 में, उसमें उन्होंने चौरासी सिद्धों की सूची दी है। राहुल सांकृत्यायन ने अपनी पुस्तक हिंदी काव्य धारा हिंदी काव्य धारा में चौरासी सिद्धों की सूची दी है, उसमें सभी जातियां हैं। उन सूची को हम पढ़ते हैं तो हमें सभी जातियों के लोग उसमें मिल जाते हैं। उसमें ना कोई नीचा है ना कोई ऊंचा है। तो सबसे बड़ी प्रवृत्ति इनकी यही थी सिद्धों की कि उन्होंने बाह्य आडंबरों का और शास्त्र जो सम्मत बातें हैं उनका विरोध किया। सरप्पा खुद ब्राह्मण है, लेकिन ब्राह्मणवाद का खंडन उससे बड़ा कोई नहीं कर पाया। तो इस प्रकार जो सिद्ध है वे क्या करते हैं, जो ब्राह्मण होकर भी ब्राह्मणवाद का खंडन करते हैं और जो नीची जाति के हैं उनको भी इनके साथ अपनापन लगता था। इस वजह से इस धर्म के नजदीक जो वज्रयानी शाखा है उसके नजदीक आम जनता को ज्यादा उसके नजदीक जाना पसंद होने लगा बजाय कि दूसरे धर्मों के। तभी तो धीरे धीरे फिर हिंदू धर्म वगैरह में भी सुधार होने लगे, मंदिरों पर, मंदिर प्रवेश पर बातें होने लगी। इस प्रकार से खूब सारी विचारधाराएं इधर उधर से आ रही थी। उनका प्रभाव भी सिद्धों पर पड़ रहा था, वो धर्म पर पड़ रहा था। यानी एक साथ समाज में जो भी गतिविधि होती है वो कहीं ना कहीं आपस में जुड़ी हुई रहती है। अब हम बात करते हैं कि भाई सिद्धों के प्रमुख अड्डे कौन-कौन से थे। सिद्ध जो है उनके प्रमुख अड्डे कौन-कौन से हैं, तो उन पर बात करें तो सिद्धों के प्रमुख अड्डों में सबसे पहले आता है नालंदा, फिर विक्रमशिला। ये तो दो बड़े विश्वविद्यालय। इनसे भी पहले अगर बात करें तो जो श्री पर्वत है, श्री पर्वत जो आंध्र प्रदेश या आंध्र कहलाता था उस समय, प्रदेश यानी वहां का क्षेत्र, वहां की राजधानी थी एक धान्य कटक। धान्य कटक राजधानी के आसपास में ही, नजदीकी में ही एक श्री पर्वत नाम का स्थान था। वहां पर ऐसे लोग रहते थे जो सिद्धि प्राप्ति का काम करते थे, तंत्र मंत्र का काम करते थे। किसी एक व्यक्ति का नाम नहीं मिलता, लेकिन वहां पर रहने वाले लोगों द्वारा एक ग्रंथ बनाया गया मंत्र सिद्धि का। किसका? मंत्र सिद्धि का। और उस ग्रंथ का नाम था मंजूश्री मूल कल्प। वो श्री पर्वत पर रहकर लिखा गया और उसकी मुख्य विषय वस्तु जो थी वो थी तंत्र मंत्र की सिद्धि। तंत्रों और मंत्रों की सिद्धि करना उन लोगों का प्रमुख उद्देश्य था। और तब तक राम कुमार वर्मा कहते हैं कि तब तक उसमें मध्य और मैथुन जैसी प्रवृत्तियां नहीं पनपी थी। तो मंजूश्री मूल कल्प की अवधि जो है वो 700-800 ईस्वी से पहले की मानी जाती है, क्योंकि उस समय तक जो मंत्रयान शाखा है उसमें वज्रयानियों ने प्रवेश नहीं किया था या उनकी प्रवृत्तियां विकृत नहीं हो पाई थी। भैरवी चक्र जिसे कहा जाता है उसका प्रवेश नहीं हुआ था। यह बात यहाँ पर ध्यान देने योग्य है। सिद्धों के मुख्य अड्डे, सिद्धों के मुख्य अड्डे नालंदा व विक्रमशिला माने जाते हैं। रामकुमार वर्मा ने क्या कहा कि जब सिद्ध नालंदा विक्रमशिला पहुंच जाते हैं तब तो उन्होंने पूरा ध्यान अपना परम महासुख की ओर लगा दिया था। वे मध्य मैथुन जैसी जो प्रक्रियाएं हैं उनसे दूर होने लगे थे और उनका ध्यान पूरा महासुख की ओर लगने लगता है और वे परमात्मा में या शून्यवाद जो है नागार्जुन का उसकी तरफ बढ़ने लगते हैं और सिद्धि प्राप्ति में वे और ज्यादा सिद्धहस्त होने का प्रयास करने लगते हैं। और जो मुख्य उद्देश्य है सिद्ध साहित्य का वो कहा जाता है कि शांत रस की स्थापना। तो शांत रस की स्थापना के लिए तो महासुख की जो स्थिति जिसमें बिल्कुल शांत प्रकृति को कहा जाता है तो वो सहज साधना से ही संभव है। तो ये प्रवृत्ति धीरे धीरे सिद्धों में बढ़ने लगी तो फिर वामाचार धीरे धीरे कम होने लगा और उनकी कुप्रवृत्ति है वो सदप्रवृत्ति की ओर बढ़ने लगी। और इसी से जो निरीश्वरवादी बौद्ध धर्म से कि क्रोध से उत्पन्न, रामकुमार वर्मा ने कहा निरीश्वरवादी बौद्ध धर्म की क्रोध से उत्पन्न जो सिद्ध है वे धीरे धीरे ईश्वरवाद की ओर परिणत होने लगते हैं और आखिरकार ईश्वरवादी एक धारा का जन्म होता है, उसका नाम होता है नाथ। तो अब मंजूश्री मूल कल्प के बारे में थोड़ा लिख लेते हैं। आंध्र प्रदेश की राजधानी धान्यकटक के धान्य कटक के पास ही श्री पर्वत पर सिद्धों के साधना स्थल शुरुआती दौर में साधना स्थल रहे। और फिर धीरे धीरे जैसे जैसे वज्रयान प्रवेश करता जाता है, वज्रयानियों के गुण आते जाते हैं, वैसे वैसे फिर यह स्थान खाली करके सिद्ध धीरे धीरे नालंदा और विक्रमशिला की ओर बढ़ जाते हैं। श्री पर्वत पर सिद्धों के साधना स्थल रहे। यहीं पर मंजूश्री कल्प। मंजूश्री मूल कल्प नामक सिद्ध ग्रंथ मिलता है, जिसमें तंत्र मंत्र तंत्र मंत्र साधना तंत्र मंत्र साधना की बातें की गई है। इसमें एक जो मुख्य बात रामकुमार वर्मा जी ने बताई है उसको भी नोट कर लेते हैं। आर के वर्मा के अनुसार मंजूश्री कल्प में मंत्र साधना ही है। भैरवी चक्र का उल्लेख नहीं है। अतः उस समय तक मंत्रयान वज्रयान की ओर, वज्रयान जिसमें मंत्र के साथ तंत्र मंत्र दोनों मंत्र के साथ मध्य व मैथुन शामिल हो, तब तक मंत्रयान वज्रयान में परिवर्तित नहीं हुआ था, में परिवर्तित नहीं हुआ था। इस प्रकार से मंजूश्री कल्प जो है उसमें तंत्र मंत्र सिद्धि का उल्लेख जरूर है, लेकिन भैरवी चक्र वगैरह उसमें नहीं है। और बाद में जब ये वज्रयान प्रयोग कर, प्रवेश कर जाता है तब वो अलग बात है। लेकिन अब आगे बात करते हैं, सदाचार खो जाता है वज्रयान में आकर, ये बात भी लिख सकते हैं। आगे जब वज्रयान, नया टॉपिक शुरू कर देते हैं इधर, जब मंत्रयान में मध्य मैथुन आदि शामिल हो जाते हैं तो यह धर्म सदाचार होने लगता है, होने लगता है। और रामकुमार वर्मा जी कहते हैं कि यह जो सदाचार खो रहा था धर्म, उसमें सिद्ध शामिल थे, लेकिन जहां पर गंदगी होगी वहीं पर सफाई शुरुआत होगी। वही बात वहां पर हुई कि सिद्धों में से ही कुछ लोगों ने इस वामाचारी प्रवृत्ति को वापस से साफ करने का सोचा कि इस प्रकार से तो समाज है उस पर गलत प्रभाव पड़ेगा, तो वापस इसमें परमात्मा की ओर या महासुख की ओर, निर्वाण की ओर इसे किस प्रकार बढ़ाया जाए, उस पर इन्हीं सिद्धों ने वापस गुरु सेवा वगैरह पर वगैरह पर ध्यान दे करके और सिद्धि प्राप्ति की ओर तो उनका ध्यान था, लेकिन धीरे धीरे वे ईश्वर को इसमें शामिल करने लगते हैं।
और धर्म साधना को बढ़ाने लगते हैं और ये जो सदाचार खो रहा था उसको वापस लाने की कोशिश होने लगती है। और ईश्वरवाद जब प्रवेश कर जाता है तब नाथ साहित्य की उत्पत्ति हो जाती है और शैव धर्म से प्रभावित होने लग जाते हैं। अब जो श्री पर्वत था उसके आसपास ही वज्रयानी रहे थे और वहां पर धीरे धीरे फिर क्या हुआ, मांस है, मदिरा है, इन पर बल मिलने लगा था। और जब विक्रमशिला आदि जो केंद्र बन गए ये सिद्धों के, तब इन चीजों से वापस सिद्ध किसकी ओर आने लगे, सहज चर्या की ओर। अर्थात गृहस्थ जीवन को तो सिद्ध महत्व देने देते ही थे, लेकिन कुछ सिद्धों के अलावा बाकी वालों ने धीरे धीरे वामाचार चर्चा कम कर दी थी। यह बात कही है रामकुमार वर्मा ने। इसके बारे में अलग अलग विद्वानों के अलग अलग मत है। जब श्री पर्वत के आसपास वज्रयानियों, वही मांस मध्य वाले वज्रयानियों का बोलबाला बढ़ने लगा, तब सिद्ध धीरे धीरे नालंदा, विक्रमशिला की ओर प्रस्थान करने लगते हैं, करते हैं। तब वे सहज चर्या या गृहस्थ जीवन पर बल देने लग जाते हैं एवं महासुख प्राप्ति व शांत रस की स्थापना करते हैं। प्राप्ति स्थापना के प्रयास में लग जाते हैं। यह बात कहते हैं रामकुमार वर्मा की सिद्धों के बारे में कहा जाता है कि वे तो दिन भर भोग विलास में डूबे रहते थे। तो यहाँ पर रामकुमार वर्मा कहते हैं कि नहीं, भोग विलास से आगे बढ़कर वे प्राकृतिक गृहस्थ जीवन को स्वीकार करते हैं और आगे जो नाथ है वे गृहस्थ जीवन को स्वीकार नहीं करेंगे। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी कहते हैं कि उनका जो शुष्क जीवन है वो ही उनकी धारा को नष्ट करने का काम करता है। तो कहीं ना कहीं वापस गृहस्थ जीवन का महत्व तो स्थापित करना पड़ेगा। तो सिद्धों में जो दुराचार फैल रहा था, जो वज्रयानियों में दुराचार था, उसमें सुधार पल पर वापस वही सिद्ध बल देने लगे थे। कणप्पा जैसे कहते हैं, जिमी लोण विलिजई, जिमी लोण विलिजई कर धरणी, यानी जिस प्रकार नमक है वो पानी में मिल जाता है, वैसे ही एक दिन यह जीवन भी इस शून्य में मिल जाएगा। यह अर्थ भी हम ले सकते हैं, अलग-अलग अर्थ इसका ले सकते हैं। दो, समरस जाई तखणे, समरस जाई तखणे पुणु ते सम चित। समरस जाई तखणे, समरस जाई तखणे, यानी कि हर वक्त सम रूप में रहना चाहिए, जीवन में समानता से रहना चाहिए। दुख सुख कैसा भी हो सकता है तो उसमें हमें समान रूप से रहना है। पुणु ते सम चित, यानी चित्त को हमेशा शांत रखना चाहिए। पुणु ते समचित। तो यहाँ से जो संत साहित्य है वो पूरी भावभूमि यहीं से ग्रहण करता है, यहीं से। तभी तो रामकुमार वर्मा ने कहा कि भाई वामाचार वगैरह वगैरह जो भी कमियां तो थी, लेकिन जो मूल उद्देश्य था सिद्धों का वो शांत रस और महासुख जो ईश्वर प्राप्ति का की सबसे मतलब बड़ी सीढ़ी है, उसकी प्राप्ति की कोशिश में लगे हुए सिद्ध कहीं ना कहीं शांत रस की स्थापना करते हैं। जीवन में नए संदेश भरने के लिए वे अपना काम धीरे-धीरे करने लगे थे। गृहस्थ जीवन को उन्होंने महत्व देना शुरू किया था और वो डाकिनी डोमिनी वाली प्रवृत्ति है उस पर सिद्ध खुद, खुद ही वापस अंकुश लगाने की कोशिश करने लगे थे। ये स्टेटमेंट है रामकुमार वर्मा का। अब आगे हम प्रवृत्तियों पर बात करेंगे।